Hello my dear student, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब बढ़िया होंगे, खुश होंगे। काफ़ी ज़्यादा आप लोग कमेंट कर रहे थे कि सर साइंस की क्लास जल्दी से करवा दीजिए, तो भाई आपके कमेंट को ध्यान में रखते हुए और आपकी ज़रूरत को ध्यान में रखते हुए आज से हम क्लास टेंथ की साइंस की क्लास आपके लिए लेके आए हैं। फर्स्ट क्लास में हम फिजिक्स से स्टार्ट करेंगे, जिसमें आपका फर्स्ट चैप्टर है प्रकाश परावर्तन एवं अपवर्तन। ये हमारा भाग वन होगा, जिसमें हम प्रकाश के परावर्तन एवं अपवर्तन के पूरे बेसिक कंसेप्ट को समझेंगे। बहुत अच्छे तरीके से मैं आपको समझाने वाला हूँ, एक एक डायग्राम के थ्रू हर एक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होगा। वीडियो पूरा देखिएगा, वीडियो कंप्लीट देखने के बाद आपके मन में प्रकाश के परावर्तन एवं अपवर्तन से संबंधित कुछ भी डाउट नहीं रहेगा, ठीक है। तो बिल्कुल शुरुआत से हम यहाँ पे समझने वाले हैं एक एक चीज़ को। बाकी एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूं, अगर कोई न्यू स्टूडेंट हमारी वीडियो को देख रहा है तो डेली शाम को साढ़े आठ बजे हमारी लाइव क्लास होती है मैथमेटिक्स की, तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं डेली शाम को साढ़े आठ बजे। चलिए आज की इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। सो Dear student, ये नोट्स मैंने खुद आपके लिए तैयार किए हैं, बिल्कुल सरल भाषा में एक एक नोट्स मैंने आपके लिए बनाया हुआ है और विथ डायग्राम मैं आपको हर एक पॉइंट समझा दूंगा, ठीक है, जिससे आपके क्वेश्चन आंसर भी क्लियर हो जाएंगे। और अगर आप ये बिंदु अच्छे तरीके से समझ लेते हो, वैसे कंसेप्ट समझ लेते हो, तो आपके न्यूमेरिकल भी यूं हल हो जाएंगे, कोई भी दिक्कत आपको नहीं रहने वाली। चलिए फटाफट से हम एक एक क्वेश्चन को कंप्लीट करते हैं यहाँ पे। सो भाई सबसे पहले हमारा क्वेश्चन आता है कि भाई प्रकाश किसे कहते हैं? प्रकाश किसे कहते हैं? प्रकाश ऊर्जा का वह रूप होता है जिसकी सहायता से हम वस्तुओं को देख पाते हैं, उसे प्रकाश कहते हैं। कहने का मतलब ऊर्जा का वह रूप जिसके माध्यम से हम वस्तुओं को देख पाते हैं उसे प्रकाश कहते हैं। प्रकाश के गुण कौन-कौन से होते हैं ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है और यहाँ से क्वेश्चन पेपर में पूछे गए हैं, आगे भी पूछे जाएंगे तो ध्यान रखिएगा। प्रकाश के गुण भाई सबसे फर्स्ट नंबर आप देखेंगे प्रकाश सरल रेखा और सीधी रेखाओं में गमन करता है। दूसरे नंबर पे आप देखेंगे प्रकाश अपारदर्शी वस्तुओं की तीक्ष्ण छाया बनाता है, यानी कि जिन वस्तुओं में प्रकाश का प्रकाश का पारगमन नहीं हो पाता और यहाँ से मान लीजिए अपारदर्शी वस्तु है ये वाली और यहाँ से ये प्रकाश किरण आएगी तो इसकी यहाँ पर एक छाया बना देगी, ठीक है। इस तरीके से प्रकाश जो है अपारदर्शी वस्तुओं की तीक्ष्ण छाया बनाता है। प्रकाश की चाल जो है निर्वात में सबसे अधिक होती है और प्रकाश की चाल कितनी होती है, तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको यही याद रखना है कि तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड प्रकाश की चाल होती है, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं और देखते हैं प्रकाश का परावर्तन क्या होता है। देखिएगा प्रकाश का परावर्तन, जब प्रकाश किरण किसी माध्यम से चलती हुई किसी चमकदार तल पर आपतित होती है तो वह तल से टकराकर वापस उसी माध्यम में लौट जाती है। समझ रहे हो, जब किसी चमकदार सतह पर प्रकाश किरण टकराएगी तो परावर्तित होकर उसी माध्यम में वापस चली जाएगी। इसी घटना को हम प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। इसको आप डायग्राम से समझिए, आपको यूं याद हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक प्रकाश किरण यहाँ पर आर जो है आपतित हो रही है और ये जो एम एन आप देख रहे हैं ये परावर्तक तल है या परावर्तक पृष्ठ इसको कह सकते हैं, यानी इसमें प्रकाश आर पार नहीं जा सकता। ये किरण जैसे ही यहाँ पर आपतित होगी और यहाँ से ये परावर्तित होकर ये एस किरण के रूप में परावर्तित हो जाएगी। यहाँ जो पी क्यू आप लाइन देख रहे हैं इसको हम अभिलंब बोलते हैं, जो कि आपतन बिंदु पर लंब होती है और अभिलंब और आपतन किरण के बीच में जो कोण बनता है उसे आपतन कोण कहते हैं। अभिलंब और परावर्तित किरण के बीच में जो कोण बनता है उसे हम परावर्तन कोण कहते हैं, जिसे आर से दर्शाते हैं, आपतन कोण को आई से दर्शाते हैं। ये चीज़ आगे भी आपको क्लियर हो जाएगी। आगे हम देखते हैं परावर्तन के नियम। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार पेपर में पूछा गया है कि परावर्तन के नियम क्या होते हैं, लिखिए। सबसे पहला नियम आपको याद रखना है कि आपतन कोण और परावर्तन कोण का मान बराबर होता है। अभी मैंने आपको यहाँ पे दिखाया कि आपतन कोण और परावर्तन क्या होते हैं। देखो अभी मैंने आपको बताया ये जो कोण होता है अभिलंब और आपतित किरण के बीच में बनता है, इसे आपतन कोण आई कहते हैं। और यहाँ जो कोण बनता है अभिलंब और परावर्तित किरण के बीच में, इसे आपतन कोण आर कहते हैं। ठीक है, तो ये आपतन कोण और परावर्तन कोण आपस में कैसे होते हैं, बराबर होते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिखा भी है, आप इस चीज़ को नोट रखिएगा कि आपतन कोण परावर्तन कोण आपस में बराबर होते हैं। आगे हम देखते हैं दूसरा नियम इसका। दूसरा नियम क्या कहता है, देखो भाई, आपतित किरण अभिलंब एवं परावर्तित किरण सभी एक ही तल में होते हैं। कहने का मतलब जो आपतित किरण है और जो परावर्तित किरण एवं अभिलंब एक ही तल में होते हैं। यहाँ पे आप चित्र में देख सकते हैं, ये हमारी आपतित किरण है आर यहाँ पे आई, और ये परावर्तित किरण है या एस यहाँ से निकल गई, और ये पी क्यू हमारा अभिलंब है, तीनों कहाँ पर है, एक ही तल में है। तो दूसरा नाम नियम क्या कहता है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में स्थित होते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वैसे भी याद हो चुके होंगे। ठीक है, आप इन नोट्स को अच्छे से एक दो बार पढ़ लीजिएगा, मेरे समझाने के बाद आपको ऑटोमेटिक हर एक क्वेश्चन अच्छे से याद हो जाएगा। साथ ही साथ इन नोट्स का पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगा वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इन नोट्स का पीडीएफ आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगा। telegram channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से जाके टेलीग्राम ज्वाइन कीजिएगा, इन नोट्स का पीडीएफ आपको वहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं, देखते हैं प्रतिबिंब क्या होता है। भाई सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, और पूरा खेल इस चैप्टर में प्रतिबिंब का ही है। विभिन्न तरह के प्रतिबिंब हम बनाएंगे, अभी सिर्फ आपको प्रतिबिंब पता होना चाहिए कि कैसे बनता है, कहाँ बनता है। देखो भाई, सबसे पहले ये समझो कि प्रतिबिंब क्या होता है। मान लीजिए यहाँ कोई वस्तु रखी हुई है और यहाँ से प्रकाश इस पर पड़ा और ये वस्तु जो है अपारदर्शी है। भाई कैसी है, अपारदर्शी है। जब ये वस्तु अपारदर्शी है तो इसमें प्रकाश का गमन नहीं होगा, यानी प्रकाश यहाँ पड़ेगा और इस वस्तु की छाया यहाँ पे बन जाएगी। जो वस्तु की छाया बनती है उसी को हम क्या बोलते हैं, प्रतिबिंब बोलते हैं। ये एक बेसिक समझने वाली बात है, लेकिन वास्तव में प्रतिबिंब कैसे बनता है आप यहाँ देखेंगे विज्ञान की भाषा में।
प्रतिबिंब वहां बनता है जहां दो किरणों या दो परावर्तित किरणें प्रतिच्छेदित करती हैं या प्रतिच्छेदित होती प्रतीत होती हैं। अब यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि एक जगह आपको प्रतिच्छेदित होती हैं लिखा है और एक जगह आपको लिखा है कि प्रतिच्छेदित होती प्रतीत होती हैं। तो प्रतिच्छेदित कहाँ होती हैं भाई? अवतल लेंस में होती हैं। आगे आप पढ़ेंगे आपको क्लियर हो जाएगा। और प्रतिच्छेदित होती नहीं है लेकिन होती जैसी प्रतीत होती हैं, तो ये चीज़ कहाँ पर होती है? ये चीज़ होती है हमारी उत्तल दर्पण में। आगे आप पढ़ेंगे कि उत्तल दर्पण क्या होता है, अवतल दर्पण क्या होता है और प्रतिबिंब कैसे बनते हैं। ठीक है, अब प्रतिबिंब कितने प्रकार के होते हैं? प्रतिबिंब दो प्रकार के होते हैं भाई। कौन कौन से? वास्तविक प्रतिबिंब और आभासी प्रतिबिंब। अब प्रश्न आपसे पूछा जाएगा कि वास्तविक प्रतिबिंब क्या होते हैं, तो आप लिखना भाई, वास्तविक प्रतिबिंब तब बनता है जब प्रकाश की किरणें वास्तव में प्रतिच्छेदित होती हैं। जब प्रकाश की जो परावर्तित किरणें हैं वो वास्तव में एक दूसरे को क्रॉस करती हैं, तब वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। वास्तविक प्रतिबिंब की दो तीन बातें आपको याद रखनी है कि यह समय सदैव उल्टा बनता है, इसे पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है। सबसे सिंपल, इसे पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है और यह उल्टा बनता है। दो गुण इसके आपको याद रखने हैं। आगे हम बढ़ते हैं और देखते हैं कि भाई आभासी प्रतिबिंब क्या होता है। देखिएगा, आभासी प्रतिबिंब, आभासी नाम से ही पता चल रहा है कि ये वास्तव में नहीं बनता, लेकिन इसका आभास होता है, हमें ऐसा लगता है कि यहाँ प्रतिबिंब बन रहा है। तो आभासी प्रतिबिंब तब बनता है जब प्रकाश किरणें प्रतिच्छेदित होती प्रतीत होती हैं, ना कि वास्तव में प्रतिच्छेद करती हैं। हमें सिर्फ आभास होता है कि ये किरणें आपस में प्रतिच्छेद कर रही हैं, यानी प्रतीत होता है। ठीक है, तो वहां पर हमारा आभासी प्रतिबिंब बनता है। इसके दो गुण आप याद रखिएगा कि इसे पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता और ये प्रतिबिंब हमेशा सीधा बनता है। कैसा बनता है भाई? सीधा बनता है। ये दोनों चीज़ आपको याद रखनी है। उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। एक बार कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा आपको सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं या नहीं। ठीक है, चलिए आगे हम बढ़ते हैं और देखते हैं कि गोलीय दर्पण क्या होता है। देखो भाई, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है गोलीय दर्पण, और इसी के भाग जो अभी मैंने आपको बताए थे उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण, इसी के भाग होते हैं और इन्हीं पर लगभग आपका 50% चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो गोलीय दर्पण ऐसे दर्पण होते हैं जिनका जो परावर्तक पृष्ठ होता है ये गोलीय होता है, यानी कि किसी गोले का एक उदाहरण अपन ले सकते हैं। ये एक गोला है और इसका परावर्तक पृष्ठ माने जिससे प्रकाश का गमन नहीं हो सकता। अगर प्रकाश यहाँ से आएगा तो ये टकरा कर वापस चला जाएगा। तो जिस पृष्ठ से टकराकर ये वापस जाता है उस पृष्ठ को हम परावर्तक पृष्ठ कहते हैं। ठीक है, आगे हम देखते हैं कि गोलीय दर्पण के प्रकार कितने होते हैं। हम देखेंगे भाई गोलीय दर्पण के दो प्रकार होते हैं सर। कौन कौन से होते हैं? पहला हमारा अवतल दर्पण, दूसरा हमारा होता है उत्तल दर्पण। आगे हम जानेंगे कि अवतल दर्पण क्या होता है। और अब यहाँ से आपका मेन खेल शुरू हो जाता है। एक एक चीज़ आपको ध्यान से समझनी है, विथ डायग्राम में आपको एक एक चीज़ समझाने वाला हूँ। ठीक है, तो अपनी नज़रें वीडियो पे जमाए रहिएगा, छोड़कर बिल्कुल नहीं जाना, अदरवाइज आपको कंसेप्ट क्लियर नहीं हो पाएगा। ठीक है, हम देखते हैं भाई अवतल दर्पण होता क्या है। अवतल दर्पण वह गोलीय दर्पण होता है जिसका परावर्तक पृष्ठ अंदर की ओर अर्थात गोले के केंद्र की ओर वक्रित होता है, अवतल दर्पण कहलाता है। ये चित्र में आप देख सकते हैं, ये हमारा एक अवतल दर्पण है और इसका ये जो परावर्तक पृष्ठ है, ये जो आप देख रहे हैं इसको हम क्या बोलते हैं, परावर्तक पृष्ठ बोलते हैं। कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए या ये पूरा का पूरा एक गोला है और इस गोले में से हमने इतना भाग काटा है ये, और ये हमारा बन गया अवतल दर्पण। और यहाँ क्या होता है, गोले का केंद्र होता है और देखो ये किस तरफ मुड़ा हुआ है, ऐसा मुड़ा हुआ है, यानी ये गोले के केंद्र की ओर वक्रित है, टेढ़ा हुआ है, मुड़ा हुआ है, इसलिए हम इसको अवतल दर्पण बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अवतल दर्पण। और यहाँ हमने लिखा भी है कि अंदर की ओर या फिर गोले के केंद्र की ओर ये वक्रित होता है, इसलिए इसको अवतल दर्पण कहा जाता है। ठीक है, अब हम देखते हैं भाई कि उत्तल दर्पण क्या होता है, समझिएगा ध्यान से। उत्तल दर्पण वह गोलीय दर्पण जिसका परावर्तक पृष्ठ बाहर की ओर वक्रित होता है उसे उत्तल दर्पण कहा जाता है। देखो भाई, जो परावर्तक पृष्ठ है, परावर्तक पृष्ठ माने कि यहाँ से अगर कोई किरण आएगी, यहाँ टकराएगी और ये वापस चली जाएगी, मतलब इसका जो परावर्तक पृष्ठ है वो कहाँ उभरा हुआ है, बाहर की ओर। यहाँ गोले का केंद्र होगा, लेकिन अगर हम इसको ऐसे बना दें तो गोले का केंद्र यहाँ होगा, लेकिन ये मुड़ा किस तरफ है, ये बाहर की ओर इधर मुड़ा हुआ है, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, उत्तल दर्पण कहते हैं। ठीक है, आगे हम बढ़ते हैं और देखते हैं भाई कि अवतल दर्पण के उपयोग क्या-क्या होते हैं। और यहाँ से मेरी एक चीज़ आप याद रखिएगा कि क्वेश्चन यहाँ से डायरेक्ट पूछा जाता है, अवतल दर्पण के कोई दो उपयोग लिखिए, या प्रश्न आपसे पूछा जाएगा कि अवतल दर्पण के उपयोग लिखिए। सबसे पहला उपयोग आपको लिखना है भाई कि अवतल दर्पण का उपयोग दाढ़ी बनाने में किया जाता है। ठीक है, पहला उपयोग हो गया। दूसरा उपयोग देखिए, डॉक्टर जब आंख, दांत, नाक, कान, गला इत्यादि का इलाज करते हैं तो इनके भीतर के अंगों को देखने के लिए अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो आप लिख सकते हैं कि आंख, कान, दांत, नाक, गला इत्यादि के इलाज के लिए डॉक्टर अवतल दर्पण का उपयोग करते हैं। और दूसरा आप लिख सकते हैं कि दाढ़ी बनाने के लिए जिस दर्पण का उपयोग किया जाता है वो भी अवतल दर्पण ही होता है। ठीक है, आगे आप देख सकते हैं अवतल दर्पण का उपयोग मोटर कारों, रेलवे इंजनों और सर्च लाइट के लैंपों में परावर्तक के रूप में किया जाता है। ये तीन उपयोग आपको याद रखने हैं। आगे हम देखते हैं भाई उत्तल दर्पण के उपयोग। यहाँ से भी डायरेक्ट प्रश्न पूछा जाता है कि उत्तल दर्पण के उपयोग लिखिए। देखो भाई उत्तल दर्पण के उपयोग क्या-क्या होते हैं। सबसे पहला उपयोग अपन देखेंगे, उत्तल दर्पण का उपयोग गली तथा बाजारों में लगे लैंपों के ऊपर किया जाता है। ठीक है, जो आप बल्ब देखते हो ना, अपना जो घरों में बल्ब जलता है वो भी एक तरीके से उत्तल, क्योंकि वो उत्तल लेंस होता है लेकिन होता उत्तल ही है, है ना, वो उत्तल दर्पण नहीं होता, उत्तल लेंस होता है, लेकिन उत्तल ही होता है। इसी प्रकार से ऐसे गली बाजारों में लगे रहते हैं जो दर्पण, उनको भी, या जो लैंप लगे रहते हैं उनको भी हम क्या बोलते हैं, उत्तल दर्पण कहते हैं।
इसका सबसे अच्छा अच्छा उपयोग मैं आपको दूसरा वाला बता रहा हूँ कि उत्तल दर्पण का उपयोग वाहनों में पीछे का दृश्य देखने के लिए किया जाता है। आपने देखा होगा मोटरसाइकिल, कार, ट्रैक्टर वगैरह में जो आगे दर्पण लगा रहता है वो उत्तल दर्पण होता है, जिसमें हमें पीछे का सारा एरिया कवर दिखाई देता है। ठीक है, तो आप लिखेंगे कि उत्तल दर्पण का उपयोग जो है वाहनों में पीछे का दृश्य देखने के लिए किया जाता है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। अब देखिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पर आने वाली है। मैं आपसे अनुरोध करता हूँ कि अगर आपने यहाँ तक क्लास देखी है तो आगे जो चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ उनको छोड़ना नहीं है, आपको बहुत डिटेल में समझाऊंगा, डायग्राम के थ्रू समझाऊंगा और सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट यही है। अब जो बिंदु मैं आपको बताने वाला हूँ ये समझ लीजिए इस चैप्टर की जड़ है। अगर आपने इनको छोड़ दिया, इनको ढंग से नहीं समझा, तो समझ लीजिए आपने जो अभी तक वीडियो देखा है वो किसी काम का नहीं है। ठीक है, तो आपसे अनुरोध रहेगा मेरा कि वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, आगे बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। चलिए भाई, सबसे पहले हम देखते हैं कि गोलीय दर्पण में प्रयुक्त होने वाले शब्द, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। गोलीय दर्पण में किन किन शब्दों का उपयोग करते हैं उनको हमें जानना बेहद ज़रूरी है। देखो भाई, विद डायग्राम में आपको समझाऊंगा। उत्तल दर्पण का डायग्राम भी हम लेंगे और अवतल दर्पण का डायग्राम भी हम यहाँ पे लेंगे। चलो भाई, सबसे पहला शब्द यूज होता है कि ध्रुव। ध्रुव कैसे कहते हैं? डायरेक्ट क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है कि ध्रुव किसे कहते हैं। देखो भाई, गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ के केंद्र को दर्पण का ध्रुव कहते हैं। क्या कहते हैं? ये गोलीय दर्पण है। गोलीय दर्पण में से हमने बनाया अवतल दर्पण। थोड़ा सा और मैं छोटा कर लेता हूँ। यहाँ देखिए, ये हमने एक अवतल दर्पण लिया है, यहाँ पर लिया है हमने उत्तल दर्पण। तो अवतल दर्पण का ये है परावर्तक पृष्ठ और इसके बीचों बीच इसका जो केंद्र होता है, इसी केंद्र को हम क्या कहते हैं? दर्पण का ध्रुव कहते हैं। इसे अंग्रेजी के पी अक्षर से दर्शाते हैं। ये हमारा उत्तल दर्पण का ध्रुव हो गया। यहाँ पे ये सॉरी ये अवतल दर्पण का हो गया। यहाँ पे आप देखेंगे उत्तल दर्पण, और उत्तल दर्पण में बीचों बीच जो पॉइंट आपको दिख रहा है, इसी पॉइंट को, इसी बिंदु को हम दर्पण का ध्रुव कहते हैं और ये से हम पी से दर्शाते हैं। उम्मीद है आपको ध्रुव समझ में आ गया होगा। आगे हम बढ़ते हैं और देखते हैं वक्रता केंद्र क्या होता है। भाई सबसे इंपॉर्टेंट चीज, वक्रता केंद्र क्या होता है समझिएगा। देखो भाई, गोलीय दर्पण, आप ऐसे समझो, गोलीय दर्पण एक गोले का हिस्सा होता है। गोले का जो केंद्र होता है ना, वही गोलीय दर्पण का वक्रता केंद्र होता है। ठीक है, गोले का जो केंद्र होता है वही गोलीय दर्पण का वक्रता केंद्र होता है। यहाँ पे आप इसकी परिभाषा भी देख लें एक बार। गोलीय दर्पण का परावर्तक पृष्ठ एक गोले का भाग होता है, यानी ये जो बना हुआ है ये किससे मिलके किसका भाग है? गोले का भाग है। इस गोले का केंद्र गोलीय दर्पण का वक्रता केंद्र कहलाता है। इसे सी से दर्शाते हैं। बस इंपॉर्टेंट चीज, वक्रता केंद्र को हम सी से दर्शाते हैं। यहाँ पे देखो भाई, ये जो है दर्पण हमारा, ये गोले का भाग है और ये गोले का केंद्र है, तो इसी केंद्र को हम वक्रता केंद्र कहते हैं। अगर अपन ऐसे करके इसको ऐसे मिला दें तो ये गोला बन जाएगा और ये गोले का केंद्र हो जाएगा। तो इसी को हम क्या बोलते हैं बेटा?
दर्पण का वक्रता केंद्र कहते हैं। यहाँ पर ये उत्तल दर्पण में हो जाएगा, ये अवतल दर्पण में, ये उत्तल दर्पण में, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है आपके पास वक्रता त्रिज्या किसे कहते हैं। देखो भाई, त्रिज्या यानी गोला या जो हमारा दर्पण जिस गोले का भाग है या जिस गोले से दर्पण बनाया गया है उसकी त्रिज्या को हम वक्रता त्रिज्या कहते हैं। समझिए भाई, गोलीय दर्पण परा गोलीय दर्पण का परावर्तक पृष्ठ जिस गोले का भाग होता है उसकी त्रिज्या को दर्पण की वक्रता त्रिज्या कहते हैं। समझो आपने गोला पढ़ा, आपने गोला पढ़ा है, गोला क्या होता है? देखो भाई, ये हमारा गोला हो गया और ये इसका केंद्र हो गया, इसको हम वक्रता केंद्र भी कहते हैं दर्पण में। और केंद्र से परिधि तक की दूरी हमारी त्रिज्या होती है, ठीक है, त्रिज्या होती है। तो गोले की जो त्रिज्या है, गोले की जो त्रिज्या है वही दर्पण की वक्रता त्रिज्या हो जाती है। दर्पण की क्या हो जाती है? वक्रता त्रिज्या हो जाती है। दूसरे शब्दों में आप क्या कह सकते हैं, देखो दूसरे शब्दों में आप कह सकते हैं भाई कि दर्पण के ध्रुव से, ध्यान से समझना बेटा क्या लिखा है, सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे सरल भाषा अगर मैं आपको बताऊं कि दर्पण के ध्रुव से वक्रता केंद्र की दूरी। अभी हमने पढ़ा ये हमारा ध्रुव होता है, ये हमारा वक्रता केंद्र होता है। तो ध्रुव से वक्रता केंद्र की जो दूरी होती है वही हमारी वक्रता त्रिज्या आर कहलाती है। इंपॉर्टेंट चीज है, ध्यान रखिएगा बेटा। क्या होता है, दर्पण से, दर्पण के ध्रुव से वक्रता केंद्र की दूरी हमारी वक्रता त्रिज्या कहलाती है। यहाँ ये उत्तल दर्पण में देखो, P से लेके C तक की दूरी, P हमारा ध्रुव होता है, C हमारा वक्रता केंद्र होता है, दोनों के बीच की दूरी हमारी R यानी कि वक्रता त्रिज्या कहलाती है। उम्मीद है आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। हाँ जी भाई, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है और टॉपिक आपको बढ़िया समझ में आ रहा है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं और अगला पॉइंट आपको देखने को मिलता है कि मुख्य अक्ष, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है भाई। मुख्य अक्ष क्या होता है, इजी है, बिल्कुल सरल है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है, समझिएगा। गोलीय दर्पण के ध्रुव तथा वक्रता त्रिज्या से गुजरने वाली सीधी रेखा को हम मुख्य अक्ष कहते हैं। देखो परिभाषा आपने पढ़ ली, ये हमारा गोलीय दर्पण है, यहाँ पर इसका ये ध्रुव है और ये इसका वक्रता केंद्र है, और वक्रता केंद्र से ये त्रिज्या हो गई, ये कौन सी त्रिज्या, वक्रता त्रिज्या। तो इस ध्रुव से और इस त्रिज्या से मिलती हुई जो सीधी रेखा हम ऐसे खींचते हैं उसी को हम मुख्य अक्ष कहते हैं। क्या कहते हैं, मुख्य अक्ष। यहाँ उत्तल दर्पण में देखिए, ये दर्पण का ध्रुव है और ये दर्पण का वक्रता केंद्र, और ध्रुव से बीच में, ध्रुव और वक्रता केंद्र के बीच में वक्रता त्रिज्या आर है। तो इस वक्रता त्रिज्या को मिलाती हुई या वक्रता त्रिज्या से होकर जाती हुई सीधी रेखा जो कि दर्पण के ध्रुव से होकर भी जाती है, इसे हम दर्पण का मुख्य अक्ष कहते हैं। उम्मीद है आपको क्लियर हो गया होगा। आगे हम देखते हैं भाई अगला पॉइंट, मुख्य फोकस।
सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है भाई मुख्य फोकस को ध्यान से समझना मेरे भाई। चलो पहले मैं आपको चित्र से समझाता हूँ, फिर मैं आपको जो है परिभाषा बताऊंगा। तो ये हमने एक अभी फिलहाल में उत्तल अवतल दर्पण का उदाहरण लिया है। ये हमारा एक अवतल दर्पण है और यहाँ दर्पण का ध्रुव है, ये वक्रता केंद्र है और यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है वो वक्रता त्रिज्या है। ये हमारा परावर्तक पृष्ठ एम एन है, जिसे हम द्वारक भी बोलते हैं। आगे आपको बताऊंगा भी मैं कि द्वारक क्या होता है, ठीक है। अब हमने यहाँ से लेके यहाँ तक ये मुख्य अक्ष की एक लाइन खींच ली। ये पूरी लाइन कौन सी है? मुख्य अक्ष। जब कोई किरण मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होती है तो वो इस तरीके से परावर्तित होकर निकल जाती है। एक किरण यहाँ से आई मुख्य अक्ष के समांतर, ये मुख्य अक्ष है और इसके समांतर किरण आई, यहाँ टकराई और यहाँ से मुड़कर ये परावर्तित हो गई। तो ये दोनों किरणें जिस बिंदु पर, दोनों किरणें जिस बिंदु पर आपतित होती हैं या जिस बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं, कट करती हैं, क्या करती हैं? कट करती हैं या प्रतिच्छेद करती हैं, उसी बिंदु को हम क्या बोलते हैं भाई? मुख्य अक्ष कहते हैं। क्या कहते हैं? मुख्य अक्ष कहते हैं। अब समझिएगा, ये किरण आई, देखो बेटा दोबारा समझो, ये किरण आई यहाँ से निकल गई, ये किरण आई परावर्तित होकर यहाँ से निकल गई। ये दोनों किरणें इस लाइन पर या मुख्य अक्ष पर जिस बिंदु पर टकराती हैं या क्रॉस करती हैं उस बिंदु को हम मुख्य अक्ष कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? मुख्य अक्ष कहते हैं। समझो, अब हम परिभाषा पढ़ेंगे तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। पहले हम अवतल दर्पण की बात करते हैं कि अवतल दर्पण में कैसे बनेगा। देखो भाई, मैंने यहाँ लिखा भी है कि अवतल दर्पण में, अवतल दर्पण में मुख्य अक्ष के समांतर आपतित किरणें, अभी समझ में आया कि समांतर कैसे मैंने आपको बताया था, समांतर आपतित किरणें परावर्तित होकर मुख्य अक्ष से मुख्य अक्ष के जिस बिंदु पर मिलती हैं उसे हम अवतल दर्पण का मुख्य अक्ष या मुख्य फोकस कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं? अवतल दर्पण का मुख्य फोकस कहते हैं। उत्तल दर्पण में थोड़ी कंडीशन अलग हो जाती है, देखिएगा कैसे अलग होगी। अवतल दर्पण का मैंने बता दिया, अब उत्तल दर्पण का पहले डायग्राम समझो, तब आपको परिभाषा आसानी से याद हो जाएगी। ये हमने एक उत्तल दर्पण का डायग्राम यहाँ पे ले लिया। ये देखो, ये उत्तल दर्पण बना हुआ है, ये हमारा मुख्य अक्ष है और इसके समांतर एक रेखा आएगी और उत्तल दर्पण है चूंकि, तो ये इस तरफ परिवर्तित हो जाएगी, मुख्य अक्ष की ओर नहीं आएगी, मुख्य अक्ष से विपरीत दिशा में या इस तरीके से ये परिवर्तित होके निकल जाएगी। एक किरण यहाँ से आएगी, ये यहाँ टकराई और इस तरीके से नीचे की ओर वापस चली जाती है। लेकिन होता क्या है, हम इन किरणों को, जैसे ये वापस चली गई तो इसको हम पीछे बढ़ाएंगे तो ये वक्रता केंद्र यानी कि मुख्य अक्ष पे कहीं ना कहीं यहाँ मिलेगी। इस किरण को भी हम ऐसे करके पीछे बढ़ाएंगे तो दोनों किरणें मुख्य अक्ष के जिस बिंदु पर बनती हैं उसी को हम मुख्य फोकस कहते हैं बेटा। क्या कहते हैं? मुख्य फोकस कहते हैं। उम्मीद है आपको क्लियर हो गया होगा। एक बार इसकी डेफिनेशन और आप पढ़ लीजिएगा, आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखो भाई, अवतल दर्पण की मैंने आपको दिखा दी, उत्तल दर्पण को देखो।
उत्तल दर्पण में मुख्य अक्ष के समांतर आपतित किरणें परावर्तित होकर मुख्य अक्ष के जिस बिंदु से होकर आती हुई प्रतीत होती हैं, यानी वो उस बिंदु से आ नहीं रही हैं, उस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती हैं, उस बिंदु को उत्तल दर्पण का मुख्य फोकस कहते हैं। यहाँ पे आप दोबारा से भी देख सकते हैं, ये जो देखो जो परावर्तित किरणें हैं वो निकल तो गई इधर, लेकिन हमने इसको यहाँ से मिला दिया और इसको भी यहाँ से मिला दिया, तो ऐसा लग रहा है कि ये दोनों किरणें इस बिंदु से ये वाली किरण इधर जा रही है और इसी बिंदु से ये वाली किरण इधर जा रही है, ठीक है, ऐसा हमें लग रहा है, लेकिन ये वास्तव में नहीं होता, सिर्फ हमें प्रतीत ऐसा होता है। चलिए भाई आगे हम बढ़ते हैं और देखते हैं अगला पॉइंट, फोकस दूरी। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ भाई फोकस दूरी, ध्यान से देखिएगा फोकस दूरी क्या होती है। गोलीय दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य अक्ष के बीच की दूरी को फोकस दूरी कहते हैं। अब आपको पता है कि ध्रुव क्या होता है, मुख्य फोकस क्या होता है। तो गोलीय दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच की दूरी को हम फोकस दूरी कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? फोकस दूरी कहते हैं। इसे अंग्रेजी के स्मॉल एफ से दर्शाते हैं, स्मॉल एफ से इसे दर्शाते हैं। और जो फोकस दूरी होती है वो वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या की कैसी होती है भाई? आधी होती है, या हम कहें कि वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी की दुगनी होती है। ठीक है, ये रिलेशन आपको याद रखना बेटा, यहाँ से आपके न्यूमेरिकल बनेंगे। वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी की दुगनी होती है और फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, इसको आपको याद रखना है। यहाँ से न्यूमेरिकल मैं आपको करवाऊंगा आगे। आगे हम बढ़ते हैं, एक बार इसको आप डायग्राम में भी देख लीजिएगा ताकि आपको कोई डाउट ना रहे। ये हमारा अवतल दर्पण है और यहाँ पर मुख्य, यहाँ पर ध्रुव है और ये हमारा मुख्य फोकस है। इन दोनों के बीच की जो दूरी होती है वही हमारी फोकस दूरी स्मॉल एफ कहलाती है। यहाँ पे हमारा देखें तो ध्रुव है, ये हमारा मुख्य अक्ष है, दोनों के बीच की दूरी स्मॉल एफ यानी कि फोकस दूरी कहलाती है। चलिए भाई सबसे लास्ट पॉइंट हम देखते हैं इस वीडियो का, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। द्वारक किसे कहते हैं भाई? द्वारक गोलीय दर्पण का जो परावर्तक पृष्ठ होता है ना, ये वाला, इसी को हम द्वारक कहते हैं। देखो भाई, गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ तल की वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास, यानी ये वृत्ताकार है अपने आप में, और जितना ये परावर्तक पृष्ठ तल है इसी को हम द्वारक कहते हैं। ठीक है, तो एम एन जो है दर्पण का द्वारक कहलाता है। देखो भाई एम एन आप यहाँ पे देख सकते हैं, एम एन क्या है? दर्पण का द्वारक है। चित्र में और एक बार आप देख लीजिए ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। एम से लेके एन तक की जो दूरी है वही हमारी द्वारक कहलाती है। ठीक है, ये हमारा अवतल दर्पण हो गया, ये उत्तल दर्पण का द्वारक हो गया। उम्मीद करता हूँ ये सारे टॉपिक आपको बढ़िया तरीके से क्लियर हो गए होंगे। ठीक है, तो जितने भी महत्वपूर्ण बिंदु थे इस चैप्टर के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए, वो सारे के सारे मैंने आपको कंप्लीट करवा दिए हैं और मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है कि आपको हर एक बिंदु अच्छे से याद हो जाए। बहुत अच्छे से मैंने एक्सप्लेन किया है, बिल्कुल ईजी लैंग्वेज में मैंने नोट्स आपके लिए बनाए हैं। अगेन मैं आपको बता देता हूँ, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको इनका पीडीएफ मिल जाएगा और इसको आप डाउनलोड करके इनको एक बार अच्छे से याद कर लीजिए, एक बार लिख के देख लीजिएगा। अगेन मैं ये पूरे के पूरे नोट्स आपको दिखा देता हूँ जो हमने अभी अभी पढ़े हैं, ठीक है। तो इनको आप टेलीग्राम से डाउनलोड ज़रूर कीजिएगा। चलिए भाई, आज हमारा विज्ञान का ये पहला भाग था। अगले भाग में इसके आगे के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो लेके आएंगे। क्वेश्चन कंप्लीट करने के बाद यानी कि हम देखेंगे प्रतिबिंब के बारे में कि प्रतिबिंब कैसे बनते हैं, प्रतिबिंब से क्वेश्चन कैसे आते हैं और आपका जो चिन्ह परिपाटी होता है अगली वीडियो में हम उसको भी पढ़ेंगे, ठीक है। फिर हम इसके न्यूमेरिकल करेंगे या हम इनको कहते हैं आंकिक प्रश्न। क्या आंकिक प्रश्न हम करेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी, इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिली होगी और जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं वो आपको अच्छे तरीके से याद हो गए होंगे। एक बार मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये क्वेश्चन समझ में आए या फिर नहीं, ठीक है भाई। चलिए मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, जय हिंद।